बेटिया, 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 बेटिया बेटा बेटी इस बार जो राजय सेवा के परिछाएं हुई हैं उसमें टॉप जो टॉपर्स हैं सब बेटिया ही बेटिया हैं तो मैं चाहूँगा अपने लिए कम से कम एक बार ताली बजा के सौगत को रहो अपने लिए हमारे जीने की बेटिया हर खेत्र में आगे हैं पर्दे के छेत्र में लिखने के छेत्र में कला के छेत्र में और इसको और आगे लाने के लिए बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियांग के नाम से मानी मंत्री जी के मारदर्सन में संजदी सची मैडम के मारदर्सन में हम और छोटा सा प्रियास इसले ऐसा लग रहा है कि इसमें हमको जरूर सबलता मिलेगी इस देश का तक्दीर और तस्वीर लिखने वाले बेटिया ही हैं अगर बेटिया नहीं होती तो आज देश का ये नजारा नहीं होता यही बेटिया एक दिन मा बनेंगे और उसी मा से हम और आप सब आज यहां पर आए इसलिए बेठियों को बचाना बेठियों को पढ़ाना और बेठियों को पढ़ाना हम समाज के समस्थ लुगों का प्रत्रम दाईवत है करतम है मेरी समाज के लोगों से निवेदन है कि आज जिस तरह का अनुपात यहां पे चल रहा है लिंग अनुपात चल रहा है वो कहीं न कहीं गड़ बड़ा है इसको ठीक करने हमारी और आपके जुम्मेदारी है बेटी हो तो बेटी बेटा के बराबर होता है जिसके परिवार में बेटा नहीं है तो बेटी ही काम आती है बेटी है सब कुछ करती है बेटा के बराबर उससे कहीं बड़ चड़ के ज़्यादा सेवा करती है अपने करतबवों का निर्वान करती है इसलिए मैं तो आज की कहूँगा एक बात कि बेटियां सबसे अच्छे है उनकी सोच और विचार अच्छा है परिवार के लिए सोचते हैं समाज के लिए सोचते हैं परदेश के लिए सोचते हैं और देश के लिए सोचते हैं इसलिए आईए पिल करके इन्हें हम और ताकत है और ये मजबूती के साथ आगे आएंगे तो एक देश में पहचान बनेगा, परदेश में पहचान बनेगा, समाज में पहचान बनेगा अब ही कोरिया जिला में लिंग अनुपात और हमर बेटी मनकर कमी आ थे, आज के तोर में हमर कोरिया जिला में एक भेदभाव दिखा थे, कि हमर बेटी और बेटा में भेदभाव हुआ थे, तो मैं कोरिया जिला वासी लोग से अपील करत हूँ, कि हमर बेटी और बेटा में कोई अंतर नहीं है, आए वाले में, अगर हमर बेटी ही, हमर गाओं में नहीं रही, हमर समाज में नहीं रही, तो हमर समाज, हमर देश आगे कैसे बढ़ी, हमर कोरिया जिला का जय जोहार, बेटी पढ़ाओ, बेटी बचाओ और आत्म निर्भर बनू बेरे संगी मुहोट, कर्मतरकीत मचादार बेरे संगी मुहोट, कर्मतरकीत मचादार